ये पीछे किया हमने न्यूट्रल, ये सेकंड लगा है, थर्ड लगाना है, ऐसे किया, थर्ड लग गया, फोर्थ लगाना है, फोर्थ लग गया, फिफ्थ लगाए, फिफ्थ थोड़ा सा ऊपर किया, बटन प्रेस किया, नीचे कर दिया। अब इस टाइम हैंड, आपका Handbrake नहीं लगा हुआ है। वीडियो बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए। हेलो गाइज, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं PRG VLOGS। तो बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि उनकी जो नई वाली BREZza 2022 है कि उसका Back Gear है वो अटकता है या नॉर्मल Gear Shifting में भी वो काफी ज्यादा लैग लेते हैं या फिर अटकते हैं। देखो उसका रीजन बहुत सारे हो सकते हैं, मैं इसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं कि वो क्यों अटकते हैं। फिर भी मैं आज आपको फिर से समझाऊंगा कि कैसे करना होता है और क्यों आपके गियर हैं वो अटकते हैं, Back Gear हो या नॉर्मल गियर हो, वो सारी चीज मैं आपको बताऊंगा। और एक और चीज इसके अंदर मैं बताऊंगा कि यार जो Handbrake को हम लगाते हैं तो एक आवाज आती है, अजीब सी कर टाइप की आवाज आती है, तो हमको लगता है कहीं हमारे Handbrake में प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है, कोई किसी तरह का इशू तो इसमें नहीं आ गया है, या फिर हम Handbrake को सही लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं, मतलब बटन दबा के Handbrake को लगाना है या बिना बटन दबाए Handbrake को लगाना है, ये भी मैं बताऊंगा। आप बोलेंगे यार Handbrake लगाना तो सबको आता है, मैं मानता हूँ यार काफी सारे लोगों को आता होगा, लेकिन काफी सारे लोग जो है वो नई कार खरीदते हैं, उनको नहीं पता होता कि Handbrake को किस तरह यूज करा जाता है, तो वो भी इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि यार मेरे जो गियर हैं वो बिल्कुल भी स्टक नहीं होते हैं, बिल्कुल भी नहीं अटकते हैं। मेरी नई BREZza 2022 है, VXI model है। तो एक बार आप अगर आप देखेंगे ध्यान से, यहाँ पे ये मैं क्लच की तरफ अपने पैर को रखता हूँ और यहाँ मैंने क्लच को पूरा प्रेस किया। अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे जो क्लच है वो मैंने बिल्कुल एंड तक प्रेस कर रखा है। अब देखो गियर की तरफ आते हैं और अपने यहाँ पे स्क्रीन की तरफ भी आते हैं। यहाँ पे मैंने अपने गियर की तरफ हाथ रखा, ये करा और लगा दिया। देखो कितना इजीली जो बैक कैमरा है वो स्टार्ट हो गया, यानी मेरा Back Gear है वो लग गया। अब देखो Back Gear को हटाना है, यहाँ पे मैंने आगे किया, हट गया, मतलब मेरे को बिल्कुल भी इसमें फोर्स लगाना नहीं पड़ता है। देखो फर्स्ट गियर लगा के दिखाता हूँ, फर्स्ट गियर कितना इजीली फर्स्ट गियर लग गया। सेकंड गियर लगाए, ये पीछे किया हमने न्यूट्रल, ये सेकंड लगाया, थर्ड लगाना है, ऐसे किया, थर्ड लग गया, फोर्थ लगाना है, फोर्थ लग गया, फिफ्थ लगाए, फिफ्थ लग गया। अगर आपको Back Gear लगाना है फिर से पीछे करो, लग गया। तो यार बिल्कुल भी जो Back Gear है, दूसरे तरह के गियर भी हैं, वो शिफ्ट करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। देखो प्रॉब्लम कहां होती है, प्रॉब्लम होती है सिर्फ और सिर्फ आप जब क्लच को पूरा प्रेस नहीं करते हैं। अब देखो मैंने क्लच को इतना प्रेस कर रखा है, यहाँ पे मैंने क्लच को थोड़ा सा आधा प्रेस किया है। अब मैं यहाँ पे आता हूं और अपने गियर को हटाता हूं। अब अगर मैं गियर लगाने की कोशिश करूंगा तो ये गियर नहीं लगता, मतलब मेरे को इश्यू करता है। देखो यहाँ पे मैं फर्स्ट गियर लगाऊंगा, ये नहीं लग रहा, मतलब बोल रहा है कि यार तुम क्लच को पूरा प्रेस नहीं कर रहे हो। तो देखो अगर मैं क्लच को पूरा प्रेस नहीं करूंगा तो ये अटकेगा। देखो अभी मैंने क्लच को पूरा प्रेस नहीं कर रखा, जैसे ही मैं पूरा प्रेस कर दूंगा ये लग जाएगा इजिली एक तरीके से। सेम अगर मैं बैक कैमरे पे आऊंगा यानी Back Gear पे आऊंगा, ये देखो यहाँ पे मेरा Back Gear लग गया। अब अगर देखो मैं इसको हटाता हूं, यहां से देखो हटाया और मैंने अपना थोड़ा सा पैर रिलीज कर लिया, मुझे पता नहीं चलता ड्राइविंग करते हुए कि मेरा पैर थोड़ा सा ऊपर हो गया। अब अगर मैं गियर लगाऊंगा तो देखो दूसरा गियर लगाता हूं तो लग तो गया है क्योंकि अभी ये लग गया, लेकिन कभी कभी ये अटकता है। तो कोशिश ये रखनी है आपको कि हमेशा आपको इसको पूरा प्रेस करना है।
अब बोलोगे यार ये तो सबको पता है, पूरा तो हर कोई प्रेस करता है, क्यों? मैं तो हमेशा अपने जो क्लच है उसको पूरा प्रेस करता हूँ। देखो होता क्या है, हम अपनी गाड़ी के अंदर ना मैटिंग करा लेते हैं। अगर आप नोटिस करेंगे मैंने अपनी गाड़ी के अंदर मैटिंग नहीं करा रखी है। मैटिंग कराने से होता क्या है कि ये जो सरफेस है ना, ये वाला, ये ये यहाँ पे थोड़ा सा मैट आ जाता है, जिसकी वजह से आपका जो क्लच है वो पूरा प्रेस नहीं होता, यहीं पे आके अटक जाता है because of your matting. तो आपको लगता है कि यार मेरा क्लच ठीक से काम नहीं कर रहा, नई वाली ब्रेजा का जो क्लच है वो ठीक से काम नहीं कर रहा। होता क्या है, वो जो आपकी मैटिंग है ना वहां पे अटकता है आके, बार बार वो वहां पे अटकता है, क्योंकि पूरा प्रेस नहीं होता, उसको जगह नहीं मिलती पीछे जाने की। और यार ये रीजन तो मैंने आपको बता ही रखा है कि ये जो रेस्टिंग पोजीशन होती है आपके पैर के लिए, आप अपना पैर ना ऐसे फंसा लेते हैं इसके अंदर। जब ऐसे फंसा लेते हैं तो आपको लगता है क्लच तो प्रेस हो गया, लेकिन होता नहीं है, क्योंकि आपने पैर अपना यहाँ पे फंसा रखा है। ऑलवेज आपको क्लच ऐसे प्रेस करना है ताकि आपका पैर जो है वो अटके नहीं। देखो अभी आपने नोटिस करा होगा कि मेरा हल्का सा पैर अटका था, क्योंकि यार वो जो आपकी जो मैट होते हैं या फिर आपकी जो मैटिंग होती है वो परेशान करती है आपको, इस वजह से आपका जो क्लच है वो पूरा प्रेस नहीं होता है, जिसकी वजह से आपके जो क्लच हैं, जो उसकी वजह से आपके जो गियर हैं वो अटकते हैं। देखो फिर से मैं एक बार आपको दिखाऊंगा Back Gear लगा के, यहाँ मैंने क्लच को पूरा प्रेस कर रखा है, पीछे किया, इजीली Back Gear लग जाता है। तो यार ये मेरी तरफ से एक मतलब जो लोगों को लगता है ना कि प्रॉब्लम हो रही है, उनका क्लच अटकता है नई वाली ब्रेजा का, यार आपका तो नहीं अटकता, मेरी वाली ब्रेजा में तो अटकता है। देखो इशू यही है कि आपने मैटिंग करा रखी है, या फिर आपकी जो वहां पे जो क्या कहते हैं, आपने जो वहां पे मैट रख रखे हैं वो भी ज्यादा बड़े होंगे, जिसकी वजह से आपका जो क्लच है वो पूरा प्रेस नहीं होता है। अब यहीं पे अगर हम आए अपने Handbrake की तरफ, जो Handbrake की बात होती है कि यार Handbrake को कैसे लगाना चाहिए। अभी इस टाइम पे जो पोजीशन है जब Handbrake आपका ऊपर होता है तो इसका मतलब यह है कि आपकी गाड़ी में जो Handbrake लगा हुआ है। अब यार सब बोलेंगे मुझे तो पता है Handbrake कैसे लगाते हैं, ठीक है यार, बट जिसको नहीं पता ये उसके लिए वीडियो है। अब देखो क्या करना है, इसको अगर मुझे Handbrake हटाना है तो मैं ऐसे प्रेस करूंगा, नीचे नहीं जाएगा, कितनी भी मैं ताकत लगा लूं नीचे ये नहीं जाएगा। अगर मुझे इसे नीचे करना है तो मुझे हल्का सा बटन को प्रेस करना होगा यहाँ पे, ये मैंने बटन प्रेस किया और हल्का सा ऊपर करके नीचे करेंगे, ये पूरा मैंने इसको नीचे कर दिया है। तो इस तरह तो आप अपने Handbrake को हटाएंगे। अब देखो एक आवाज आती है, अगर आप नोटिस करेंगे जब भी मैं Handbrake को लगाऊंगा तो एक साउंड आता है। तो ये जो साउंड होता है ना, कर टाइप का जो साउंड होता है, इसका मतलब आपका Handbrake जो है वो प्रॉपरली लग रहा है। अब ये आता क्यों है, क्योंकि यार यहाँ पे आपका आप उसमें एक वहां पे यार कैसे समझाऊं, डेमोन्स्ट्रेशन तो मैं कर नहीं सकता इसको खोल के, तो वहां पे खांचे बने रहते हैं जिसमें आपका जो Handbrake है वो अटकता है। वन टू थ्री, मतलब एक पोजीशन में अटकेगा तो एक आवाज आएगी, दूसरी में, तीसरी में, तो इस तरह से वो आवाज करता है जब भी आप अपने Handbrake को लगाएंगे। रिलीज करना है, आप देखो बटन को प्रेस करो, हल्का सा उठाओ, बटन प्रेस करो और पूरा नीचे ले जाके छोड़ दो। लगाना है, लग गया। लगाते हुए कभी बटन को प्रेस नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। हमेशा आपको Handbrake जब आप नीचे करेंगे यानी रिलीज करेंगे तब बटन दबाना है। अगर आप बटन दबा के Handbrake लगा देंगे, जैसे मैंने बटन दबा के Handbrake लगा दिया है, तो अब मुझे नहीं पता कि जो मेरा Handbrake है वो कहां पे आके रुका है, लगा भी है नहीं लगा है। तो हमेशा कोशिश ये रखनी है आपको कि अपने Handbrake को आपको लगाना है तो किस तरह से लगाना है, बटन प्रेस नहीं करना है, बिना बटन प्रेस के लगाना है। और अगर आप रिलीज करना चाहते हैं फिर से उठाइए, नीचे कर दीजिए। तो यार ये तो था Handbrake का। यार देखो ठीक है सबको पता होगा, बट जिसको नहीं पता ये उसके लिए वीडियो मैंने बनाई थी। एक बार फिर से बताता हूं, ऊपर किया, बिना बटन को प्रेस किए हुए नीचे करना है तो थोड़ा सा ऊपर किया, बटन प्रेस किया, नीचे कर दिया। अब इस टाइम हैंड, आपका Handbrake नहीं लगा हुआ है, Handbrake लगा देते हैं हम। तो यार ये थी मेरी तरफ से कि जो आपके Back Gear है या नॉर्मल Gear Shifting में प्रॉब्लम होती है, आपको रीजन पता चल गया होगा कि या तो आपका पैर जो है वो अटक जाता है, या फिर आपने मैटिंग इतनी ज्यादा करा ली है, मतलब आपने क्या कहते हैं फ्लोर मैट भी करा लिया है और दूसरे तरह के जो आपके मैट होते हैं वो भी आपने लगा लिए, जिसकी वजह से आपका क्लच जो है वो पूरा प्रेस नहीं हो रहा है। उस होता क्या है उसमें कि आपका जो गियर होता है ना वो अटकते हैं। अगर आप अपनी मैट निकाल देंगे सारे और फिर गियर शिफ्ट करके देखेंगे तो 100% स्मूथली आपके जो गियर हैं वो शिफ्ट होंगे। Handbrake तो पता ही होता है सबको कैसे लगाते हैं, फिर भी मैंने एक बना दिया है। तो होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपके हर कमेंट पर रिप्लाई करता हूँ। और यार एक चीज फिर से बोलूंगा, वीडियो बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए।